Hello friends, welcome to my channel grooming aroma by Deepa. आज मैं आप लोगों के साथ एक नई रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। मुझे उम्मीद है आप लोगों को ये बहुत पसंद आएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसे बनाना।
आज मैं बनाने जा रही हूँ हरे चने के पकोड़े और bhabra. ये bihar की बहुत ही फेमस रेसिपी है। होली में हर घर में ये रेसिपी बनाई जाती है। ये बहुत ही क्रंची, क्रिस्पी और टेस्टी होती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं यहाँ पर पहले पकोड़े के लिए डो बना रही हूँ। इसके लिए एक बड़ी कटोरी Hara Chana ले रही हूँ। इसमें 2 बड़ी चम्मच गेहूं का आटा मिक्स करेंगे। अब इसमें हम सारे तरह के मसाले ऐड करेंगे। 1 स्पून नमक, हल्दी पाउडर 1/4 टीस्पून, अजवाइन मंगरेला हाफ स्पून, कच्चा jeera powder हाफ स्पून, hing 1/4 टीस्पून, बारीक कटी हुई हरी मिर्च और red chilli flakes. मिर्च आप अपना तीखा खाने का अंदाज से दे सकते हैं। इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और धीरे धीरे पानी डालकर डो तैयार करेंगे। ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा ना फ्लोई। नॉर्मली किसी भी पकौड़े के लिए जैसा डो हम लोग तैयार करते हैं उसी कंसिस्टेंसी का रखेंगे। चने के पकौड़े के लिए डो तैयार हो गया है। अब हम bhabra के लिए डो तैयार करेंगे। अब एक दूसरा बाउल लेंगे, उसमें एक बड़ी कटोरी Hara Chana डालेंगे। अब इसमें हम ऐड करेंगे 2 बड़ी चम्मच Maida, 2 चम्मच चावल का आटा। चावल का आटा हम बाजार से भी रेडीमेड ले सकते हैं या फिर चावल को भिगोकर उसे पीसकर उसका डो तैयार कर सकते हैं। अब इसमें हम ऐड करेंगे 1 स्पून नमक, 1/4 टीस्पून hing, चिली फ्लेक्स, 1/4 टीस्पून हल्दी पाउडर। सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम धीरे धीरे पानी ऐड करते जाएंगे। अब बैटर को सेमी लिक्विड रखेंगे। अब bhabra के लिए भी बैटर तैयार हो गया है। गैस ऑन कर लेंगे। अब एक कढ़ाई में डीप फ्राई करने के लिए ऑयल डालेंगे। इसे प्रॉपरली गर्म होने देंगे। ऑयल अब प्रॉपरली गर्म हो चुका है। फ्लेम को मीडियम में करते हुए हम अब इसमें छोटे छोटे पकौड़े डालेंगे। एक बाउल में पानी लेकर हाथों को पानी में डीप करते हुए छोटे छोटे पकौड़े कढ़ाई में डालते जाएंगे। एक बार में कढ़ाई में जितने पकौड़े आए उतने पकौड़े डाल देने हैं। फ्लेम को हाई में कर लेंगे। अब इसे चलाते हुए हमें डीप फ्राई करना है। पकौड़े अब गोल्डन ब्राउन होने लगे हैं। हम फ्लेम को लो में कर देंगे। स्ट्रेनर में इसे निकाल लेंगे। इसी तरह से हमें जितने पकौड़े बनाने हो सारे फ्राई कर लेंगे। इस तरह से आटे से बनाया हुआ पकौड़ा बहुत ही क्रिस्पी और क्रंची होता है। हमें बेसन बिल्कुल भी इसमें ऐड नहीं करनी है। से बनाया हुआ पकौड़े में ऑयल भी ज़्यादा नहीं लगता है। आप एक बार इस तरह से ज़रूर ट्राई कर कर देखें।
अब हम इसमें bhabra फ्राई करेंगे। Bhabra फ्राई करने के लिए फ्लेम को लो में कर लेंगे। एक बड़ी स्पून से बैटर लेकर कढ़ाई में डालेंगे। अब फ्लेम को मीडियम में कर लेंगे। इसे थोड़ी देर के लिए यूं ही होने देंगे। अब इसे टर्न कर लेंगे। दूसरी साइड से भी थोड़ी देर के लिए होने देंगे। थोड़ी देर के लिए फ्लेम हाई कर लेंगे। अब इसे हम टर्न करते हुए डीप फ्राई कर लेंगे। इसमें एक बात ध्यान रखना है कि घोल ना ज़्यादा पतला और ना ज़्यादा गाढ़ा रहे। इससे एकदम परफेक्ट bhabra तैयार होता है। ज़रूरत के हिसाब से हम फ्लेम हाई मीडियम में करते रहेंगे। अब ये ब्राउन हो गया है, ये कंप्लीट फ्राई हो चुका है। फ्लेम को लो में करते हुए हम इसे एक स्टेनर में निकाल लेंगे। ये बहुत ही क्रंची और क्रिस्पी हुआ है। इसी तरह से हम एक एक कर कर bhabra फ्राई करते जाएंगे। हमें जितने भाभरे तैयार करना हो फ्राई करते जाएंगे। Bhabra बनाने का सबसे इम्पोर्टेंट बात है प्रॉपर बैटर तैयार करना, वरना फ्राई करने में बहुत ऑयल सक करेगा। तो इसे जब भी बनाना चाहें तो मेरे बताए हुए प्रोसेस को जरूर फॉलो करें। तो लीजिए, हमारा दोनों तरह से टेस्टी टेस्टी क्रिस्पी bhabra और पकौड़ा बनकर तैयार है। तो इसे बनाइए और अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ एंजॉय कीजिए। इसी तरह की नई नई यूनिक रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें। Thank you for watching my video. फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ।